फ्रेंड्स, हम लोग जब भी मिठाई की या डेजर्ट की कोई रेसिपी नेट पर सर्च करते हैं तो जनरली रेसिपीज़ जैसे खीर है, लड्डू है, केक है, पुडिंग है, उसमें MILK MAID का यूज़ होता है और इसे हम लेने चल देते हैं मार्केट की ओर। मार्केट में इसका जो छोटा सा डिब्बा होता है बहुत ही कॉस्टली आता है, 130 के लगभग। तो क्यों ना इसे हम घर में ही बनाएं, बिल्कुल आसान स्टेप्स के साथ। घर की बनी चीज़ें तो हाइजीनिक भी होती हैं। तो देर ना करते हुए अपनी रेसिपी की ओर चलते हैं। यहाँ मैंने भारी तले की कढ़ाई को गर्म करने रख दिया। अब इसमें आधा लीटर फुल फैट क्रीम दूध डाल दीजिए और आंच को बिल्कुल स्लो रखेंगे दोस्तों इसको पकाते टाइम। जब दूध हमारा हल्का गर्म हो, इसमें डाल दीजिए 140 ग्राम के तकरीबन चीनी। चीनी के साथ अब हम दूध को पकाएंगे धीमी आंच पे, लगातार चलाते हुए। इसमें मलाई नहीं पड़नी चाहिए दोस्तों, तो धीमी आंच पे इसे पकाएंगे हम। जैसे जैसे दूध पकता जाएगा ये गाढ़ा होता जाएगा और इसे हमने 50% रिड्यूस करना है, यानी दूध को आधा कर लेना है। चीनी डली हुई है, पकते हुए इसके दूध की कलर चेंज होगा और सौंधा सौंधा सा एक स्मेल इसमें आनी शुरू हो जाएगी जैसे जैसे दूध ये पकेगा। इस कंडेंस मिल्क से दोस्तों आप बहुत तरह की मिठाइयाँ, डेजर्ट, Ice Cream, बहुत चीज़ें बना सकते हैं। घर में बना के आप एक बार इसे बना लीजिए और स्टोर करके रख दीजिए फ्रिज में, एयर टाइट बॉटल में, तो ये दो महीने तो बहुत आराम से चल जाता है। जिस कंडीशन में आप मावा नहीं ला सकते हो वहाँ पर भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दूध पक के आधा हो चुका। अब इस, इस जगह हम डालेंगे इसमें खाने वाला सोडा। तो चुटकी भर खाने वाला सोडा डालिए। सोडे की मात्रा ज़्यादा नहीं हो, नहीं तो इसका टेस्ट बिगड़ जाएगा। और दोस्तों आप जब भी कंडेंस मिल्क बनाने चल रहे हो तो जितना भी दूध ले रहे हो उसके हिसाब से बर्तन थोड़ा बड़ा लीजिए, क्योंकि जब हम ये सोडा डालते हैं तो एकदम से इसमें झाग निकलने लगते हैं। ये झाग निकलते हैं और ये इसको हल्का कर देते हैं, तो ये ऊपर आने लगता है, तो बाहर ना निकल जाए झाग हमारा, तो थोड़ा बड़े बर्तन का ही इस्तेमाल करें। ये देखिए इसमें झाग आए और ये बिल्कुल लाइट वेट में हो चुका है। अब इसे हम नीचे उतार के ठंडा कर लेंगे। चारों तरफ से हमने छुड़ा लिया। अभी इसे हमें बिल्कुल अच्छे से ठंडा करना है तो एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो यहाँ देखिए हमने बर्तन में निकाल लिया था, तो परफेक्टली हमारा बन के तैयार हो गया MILK MAID.
MILK MAID अगर ठंडा होने के बाद लिक्विड है तो इसको आप फिर से थोड़ा सा गाढ़ा कर सकते हैं पाँच सात मिनट, और पतला हो गया हो तो, तो गाढ़ा कर लीजिए, और गाढ़ा है तो दो तीन चम्मच इसमें दूध की डाल दीजिए। जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाए इसे आप एयर टाइट बॉटल या डिब्बे में भर के रख दीजिए अपने फ्रिज में। चलिए इसे एक डेजर्ट बना के दिखाते हैं आपको। यहाँ पैन में हमने एक चम्मच घी को गरम करने रख दिया। अब इसमें कद्दूकस करी हम गाजर डाल देंगे। तकरीबन एक बाउल हमने गाजर ली है कद्दूकस करी। घी में अच्छे से गाजर को हमें पकाना है। जब गाजर हमारी अच्छे से पक जाएगी, फ्लेम हमने लो ही रखी है, और ये देखिए कितना शानदार कलर आ गया गाजर का, पक के तैयार हो गई है। तो अब इसमें हम डाल देंगे आधा कप दूध या एक कप दूध। यहाँ मैंने कुल्हड़ वाला जैसे कप लिया तो एक कप, बड़ा कप आपका हो तो आधा कप डाल दीजिए। और दूध और गाजर को अच्छे से मिक्स करते हुए मिला लीजिए। थोड़ी सी आंच इस समय मीडियम कर सकते हैं। और अब इसमें हम डाल देंगे MILK MAID, घर का बना हुआ ये MILK MAID. यहाँ दोस्तों मैं चीनी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं कर रही हूँ, तो यहाँ एक चमचा बड़ा मैंने MILK MAID का इस्तेमाल करा है। इससे बहुत ही डिलीशियस हमारा ये गाजर का डेजर्ट बनके तैयार हुआ है। इसे अच्छे से मिक्स करिए। मनपसंद आप इसमें अपने ड्राई फ्रूट्स ऐड कर लीजिए, काजू, किशमिश, बादाम जो भी आप खाते हो, पिस्ता जो भी खाते हैं उसे ऐड कर लीजिए। तो लीजिए हमारा MILK MAID से बना ये गाजर का डेजर्ट बनके तैयार हो गया। गैस से नीचे उतार के इसे बाउल में निकाल के कटी हुई ड्राई फ्रूट से गार्निश करिए। तो इसी तरह से आप खीर, लड्डू और आगे मैं आपसे शेयर करूंगी इसके साथ केक की रेसिपी, MILK MAID से बने केक की, वो भी बहुत टेस्टी बनता है। तो ये HOME MADE MILKMAID की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके बताइए। रेसिपी पसंद आई हो तो फ्रेंड्स और रिलेटिव को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और हाँ, मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं और आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब ना किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे मेरी नेक्स्ट रेसिपी की जानकारी आपको मिल सके। मिलते हैं अपनी नई रेसिपी के साथ नए वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों, thanks for watching, bye bye, take care.